नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Ravi Study IQ GK पर। आज मैं आपके लिए 2019 का सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक और ट्रेंडिंग टॉपिक नागरिकता संशोधन विधेयक 2019, इसके मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इस वीडियो में लेकर आया हूं। मैंने आपके लिए सभी क्वेश्चन सिलेक्टेड लिए हैं, अच्छे लेवल के लिए हैं, वही क्वेश्चन लिए हैं जो क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट रह सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, cab का पूर्ण रूप क्या होता है? सही आंसर है ऑप्शन सी, उपयुक्त दोनों, यानी नागरिकता संशोधन विधेयक cab का फुल फॉर्म होता है हिंदी में citizen amendment bill, full form होता है cab का इंग्लिश में। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा आपके एग्जाम के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, nagrik sanshodhan bill के अंतर्गत लोकसभा में पक्ष में कितने वोट पड़े? सही आंसर इसका ऑप्शन ए 311, 311 वोट पड़े nagrik sanshodhan bill के पक्ष में लोकसभा में। ठीक है, लोकसभा की बात हो रही है। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, nagrik sanshodhan bill के अंतर्गत राज्यसभा में पक्ष में कितने वोट पड़े? सही आंसर है ऑप्शन बी 125, 125 वोट पड़े nagrik sanshodhan bill के bill को राज्यसभा में। ठीक है, और ये पक्ष में पड़े हैं वोट, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा। अगला क्वेश्चन भी कर लेते हैं, ये भी काफी इंपॉर्टेंट है। राष्ट्रपति की मोहर लगने के बाद cab का नाम बदलकर क्या हो गया है? सही आंसर है ऑप्शन ए CAA। CAB का फुल फॉर्म मैंने आपको बताया था citizen amendment bill. ठीक है, अब इसका नाम बदल के हो गया है CAA, इसका फुल फॉर्म होता है citizen amendment act. Friends आप सभी को पता है जब तक राष्ट्रपति की मोहर नहीं लगती किसी भी bill पर, वो तब तक bill रहता है। ठीक है, जब राष्ट्रपति की मोहर लग जाती है, राष्ट्रपति उसे पास कर देता है, मतलब पहले लोकसभा में पास होगा, फिर राज्यसभा में होगा, फिर राष्ट्रपति के पास जाता है। जब राष्ट्रपति पास कर देता है तो फ्रेंड्स ये जो bill होता है ना वो एक्ट बन जाता है। ठीक है, यानी अब जो नाम हो गया है cab का वो CAA हो गया है, citizen amendment act. Important question है ये भी। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, लोकसभा में nagrik sanshodhan bill को कब पास किया गया? सही आंसर इसका ऑप्शन ए 9 दिसंबर 2019। 9 दिसंबर 2019 को लोकसभा में nagrik sanshodhan bill को पास किया गया। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, राज्यसभा में nagrik sanshodhan bill को कब पास किया गया? सही आंसर है ऑप्शन ए 11 दिसंबर 2019 को। 11 दिसंबर 2019 को राज्यसभा में nagrik sanshodhan bill 2019 को पास किया गया। ये क्वेश्चन भी आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे। फ्रेंड्स सभी क्वेश्चन मैं आपके लिए ना एक सिलेक्टेड और अच्छे लेवल के लेकर आया हूँ जो आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट रह सकते हैं। तो फ्रेंड्स एक एक क्वेश्चन आप एग्जाम से पहले अच्छे से रट लेना, एग्जाम में आपको बहुत हेल्प मिलेगी। अगला क्वेश्चन है हमारा, nagrik sanshodhan bill द्वारा किन देशों के अल्पसंख्यकों को नागरिकता देने का फैसला किया गया है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है इस टॉपिक का। सही आंसर है ऑप्शन डी उपयुक्त सभी, यानी जो अफगानिस्तान देश है, पाकिस्तान देश है और बांग्लादेश देश है, इन तीन देशों के जो अल्पसंख्यक हैं इनको नागरिकता देने का फैसला किया गया है सरकार के द्वारा, और ये नागरिकता संशोधन बिल के द्वारा किया गया है। ठीक है, अगला क्वेश्चन कर लेते हैं। नागरिक nagrik sanshodhan bill कितने अल्पसंख्यक समुदाय को नागरिकता प्रदान करेगा? सही आंसर है ऑप्शन डी, छह तरह के जो अल्पसंख्यक समुदाय हैं इनको नागरिकता प्रदान करेगा nagrik sanshodhan bill 2019। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। ये क्वेश्चन ऊपर वाले क्वेश्चन का ही पार्ट है। nagrik sanshodhan bill 2019 किन अल्पसंख्यक समुदाय को नागरिकता प्रदान करेगा? आंसर है ऑप्शन जी, उपयुक्त सभी। फ्रेंड्स, ऊपर वाला क्वेश्चन मैंने आपको करवाया था कि जो nagrik sanshodhan bill 2019 है ये छह तरह के जो अल्पसंख्यक समुदाय है उनको नागरिकता प्रदान करेगा। और मैंने वो जो छह छह जो सम, सम, जो अल्पसंख्यक समुदाय है उनका नाम बता रहा हूँ। एक है हिंदू, दूसरा है सिख, तीसरा है बौद्ध, चौथा है जैन, पांचवा है पारसी और छठवां है ईसाई। मतलब छह तरह के जो अल्पसंख्यक समुदाय है इनको नागरिकता प्रदान करेगा nagrik sanshodhan bill 2019। ये भी क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट था। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं। nagrik sanshodhan bill के अंतर्गत किस तारीख से पहले भारत आए लोगों को नागरिकता प्रदान की जाएगी? सही आंसर है ऑप्शन ए 31 दिसंबर 2014। 31 दिसंबर 2014 से पहले जितने भी न, जो लोग बाहर से आए हैं nagrik sanshodhan bill उनको नागरिकता प्रदान करेगा। ठीक है, ये डेट आपने इंपॉर्टेंट है आपके लिए, 31 दिसंबर 2014। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं। nagrik sanshodhan bill 2019 लोकसभा में पास होने वाला कौन सा sanshodhan बिल है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए। सही आंसर है ऑप्शन ए एक सौ छब्बीसवां। एक सौ छब्बीसवां sanshodhan बिल है nagrik sanshodhan bill 2019 लोकसभा में पास होने वाला। इंपॉर्टेंट रहेगा काफी ज्यादा। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं। nagrik sanshodhan bill के तहत प्रवासियों को नागरिकता किस प्रक्रिया से मिलेगी? ये भी का, काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सही आंसर है इसका ऑप्शन बी, देशीयकरण द्वारा नागरिकता प्रदान की जाएगी। ठीक है, देशीयकरण द्वारा नागरिकता प्रदान की जाएगी nagrikta sanshodhan bill 2019 के तहत प्रवासियों को। ठीक है फ्रेंड्स, आपको क्वेश्चन का लेवल देख के पता लग गया होगा कि सभी क्वेश्चन एक जो है अच्छे लेवल के हैं जो एग्जाम में आने के काफ़ी ज़्यादा चांसेस है। और मैंने इस वीडियो में आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट सैंतालीस क्वेश्चन सेलेक्ट किए हैं जो कि सबसे ज़्यादा है अपने आप में। ठीक है, अगला क्वेश्चन कर लेते हैं। भारत में प्रवासियों को अब 11 साल की बजाय कितने साल रहने पर अगला क्वेश्चन कर लेते हैं। नागरिकता अधिनियम 1955 में कितनी बार संशोधन हो चुका है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान से समझना इस क्वेश्चन को। ठीक है, तो मैंने आपको बताया सही आंसर है इसका ऑप्शन बी छह बार। क्वेश्चन था हमारा नागरिकता अधिनियम 1955 में कितनी बार संशोधन हो चुका है? मैंने आपको बताया छह बार हो चुका है। ठीक है, ये 2019 को मिलाकर है फ्रेंड्स। ठीक है, 2019 को मिलाकर छह बार संशोधन हो चुका है नागरिकता अधिनियम 1955 में। ठीक है, अगर हम 2019 को इंक्लूड नहीं करते हैं तो पांच बार होता है, लेकिन आप सभी को पता है कि ये जो बिल था अब एक्ट बन चुका है, इसलिए छह बार संशोधन हो चुका है 2019 को मिला के। ठीक है, अगला जो क्वेश्चन करवा रहा हूं ये इसी क्वेश्चन का पार्ट है।
नागरिकता अधिनियम 1955 में कब कब संशोधन हो चुका है? सही आंसर है ऑप्शन जी उपयुक्त सभी, यानी कि ऑप्शन ए भी सही है, बी भी सही है, सी भी सही है, डी भी सही है, ई भी सही है, एफ भी सही है। यानी कि 1986 में पहली बार हुआ था, फिर उन्नीस सौ बानवे में हुआ था, फिर 2003 में, फिर 2005 में, फिर 2015 में और आखिरी बार हुआ है अभी 2019 में। इनको मिला के ये कितने हो गए? छह बार हो गए, ठीक है। यानी छह बार नागरिकता अधिनियम 1955 में संशोधन हो चुका है। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, लोकसभा में nagrik sanshodhan bill को किसने पेश किया? सही आंसर है हमारे देश के गृह मंत्री, यानी ऑप्शन ए अमित शाह। अमित शाह हमारे देश के गृह मंत्री हैं, इन्होंने लोकसभा में nagrik sanshodhan bill को पास किया है, पेश किया है, ठीक है। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, संसद के तीन हिस्से कौन से हैं? आंसर इसका ऑप्शन डी उपयुक्त तीनों, यानी लोकसभा, राज्यसभा और राष्ट्रपति, ये तीन स, तीन हिस्से होते हैं हमारे संसद के, ठीक है। यानी लोकसभा, राज्यसभा, राष्ट्रपति आपने याद रखना है फ्रेंड्स। कहीं कहीं ना आपको बताते हैं कि दो ही होते हैं लोकसभा राज्यसभा, लेकिन ये नहीं, ये आपको गलत है, सही है तीन, राष्ट्रपति भी संसद का हिस्सा होता है। फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं, इस वीडियो में आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट सैंतालीस क्वेश्चन करवाऊंगा। जब सैंतालीस क्वेश्चन कंप्लीट हो जाएंगे एक बार फिर से रिवीजन भी करवा दूंगा, ताकि फ्रेंड्स आपको सभी के सभी क्वेश्चन इसी वीडियो में अच्छे से समझ में आ जाएं और याद भी हो जाएं। उसके बाद आपकी नॉलेज चेक करने के लिए मैंने आपके लिए दस क्वेश्चन का ऑनलाइन टेस्ट भी रखा है, ठीक है। और ये सबसे बेहतरीन तरीका होता है फ्रेंड्स पढ़ने का कि पहले आप पढ़ो और फिर रिवीजन करो और उसके बाद टेस्ट दे दो। और मैं आपको इतनी शॉर्ट ही देता हूँ, पूरा वीडियो देखने के बाद एक एक क्वेश्चन आपको इसी वीडियो में याद होने वाले हैं। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, संसद का निचला सदन क्या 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 है? सही आंसर है ऑप्शन ए लोकसभा। संसद के दो सदन होते हैं, एक ऊपरी सदन होता है और एक निचला सदन होता है, ठीक है। जो निचला सदन होता है उसको हम लोकसभा कहते हैं और जो ऊपर वाला होता है उसे हम राज्यसभा कहते हैं। अगला क्वेश्चन है, संसद का ऊपरी सदन को क्या कहते हैं? सही आंसर है ऑप्शन बी राज्यसभा कहते हैं संसद के ऊपरी सदन को। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, लोकसभा के सदस्यों का कार्यकाल कितना होता है? सही आंसर है ऑप्शन सी पांच वर्ष का। जो लोकसभा के सदस्य होते हैं उनका कार्यकाल पांच वर्ष का होता है, इंपॉर्टेंट है। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, लोकसभा सदस्य की न्यूनतम आयु कितनी होती है? फ्रेंड्स कोई भी सदस्य, कोई भी जो सदस्य होता है जो अगर लोकसभा ज्वाइन करना चाहता है उसकी जो न्यूनतम आयु होनी चाहिए वो 25 वर्ष होनी चाहिए, यानी ऑप्शन सी हमारा सही होगा, ठीक है, 25 वर्ष न्यूनतम आयु होती है। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, संविधान का किस संविधान का किस अनुच्छेद में किस अनुच्छेद में लोकसभा के बारे में बताया गया है? सही आंसर इसका ऑप्शन सी अनुच्छेद इक्यासी। अनुच्छेद इक्यासी में जो संविधान का अनुच्छेद इक्यासी है इसमें लोकसभा के बारे में बताया गया है।
अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, संविधान के किस अनुच्छेद में राज्यसभा के बारे में बताया गया है? सही आंसर है ऑप्शन बी अनुच्छेद 80। अनुच्छेद 80 जो है संविधान का, इसमें राज्यसभा के बारे में बताया गया। ये क्वेश्चन भी आपके एग्जाम के लिए काफी इंपॉर्टेंट रहेगा। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, वर्तमान में लोकसभा अध्यक्ष कौन है? सही आंसर इसका ऑप्शन बी ओम बिरला वर्तमान में लोकसभा अध्यक्ष हैं। फ्रेंड्स के बाद जो मैं आपको रिवीजन करवा रहा हूँ वो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा, पूरा वीडियो आप जरूर देखना, एक एक क्वेश्चन आपको इसी वीडियो में अच्छे से समझ में और याद होने वाले हैं। अगला क्वेश्चन है, वर्तमान में राज्यसभा अध्यक्ष कौन है? सही आंसर है ऑप्शन ए वेंकैया नायडू। वेंकैया नायडू वर्तमान में राज्यसभा के अध्यक्ष हैं और वेंकैया नायडू हमारे देश के उपराष्ट्रपति भी हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, भारत में किस तरह की नागरिकता का प्रावधान है? सही आंसर है ऑप्शन ए एकल नागरिकता। भारत में एकल नागरिकता का प्रावधान है, ठीक है। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, कौन सा अधिनियम अवैध प्रवासियों को भारतीय नागरिकता प्राप्त करने से प्रतिबंध करता है? सही आंसर है ऑप्शन बी नागरिकता अधिनियम 1955। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए। तो तुम्हारा क्वेश्चन था कौन सा अधिनियम जो है अवैध प्रवासियों को भारतीय नागरिकता प्राप्त करने से प्रतिबंध करता है, तो आपका आंसर होगा नागरिकता अधिनियम 1955, ठीक है। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, भारत में नागरिकता किस तरह से मिलती है? सही आंसर है ऑप्शन एफ उपयुक्त सभी, जन्म के द्वारा नागरिकता है। मतलब फ्रेंड्स कोई भी जो इंसान है, कोई भी अगर भारत में जन्म लेता है तो उसे भारत की नागरिकता मिल जाती है, ठीक है। दूसरा है वंशानुक्रम और रक्त के आधार पर, मतलब अगर कोई भी इंसान है अगर वो बाहर रहता है लेकिन जो उसके माता पिता हैं वो भारतीय हैं तो उसे नागरिकता मिल जाती है। तीसरा है देशीयकरण द्वारा नागरिकता। फ्रेंड्स ये एक तरह का रजिस्ट्रेशन ही होता है, ठीक है। पंजीकरण द्वारा नागरिकता आप सभी को पता है, पंजीकरण का मतलब रजिस्ट्रेशन ही होता है, ये भी रजिस्ट्रेशन का इसका मतलब रजिस्ट्रेशन ही होता है, ठीक है। छः और दूसरा है, अगला है हमारा क्षेत्र समविष्टि द्वारा। क्षेत्र समविष्टि द्वारा मतलब फ्रेंड्स ये होता है कि जैसे कि अगर भारत है, ठीक है, भारत क्या करता है, भारत अगर देश है हमारा, अगर वो किसी हिस्से पे कब्जा करता है, ठीक है, उस हिस्से में जो भी लोग रहेंगे फ्रेंड्स उनको भारत की नागरिकता मिल जाएगी। तो क्षेत्र समविष्टि द्वारा इसका मतलब ये होता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, नागरिक संशोधन विधेयक कितने राज्यों में नहीं लागू होगा? सही आंसर है इसका ऑप्शन ए सात राज्य। भारत के जो सात राज्य हैं यहाँ पर nagrik sanshodhan विधेयक जो है ये लागू नहीं होगा। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, nagrik sanshodhan bill कौन से सात राज्यों में नहीं लागू होगा? आंसर है ऑप्शन एच उपयुक्त सभी। असम राज्य, मेघालय राज्य, त्रिपुरा राज्य, अरुणाचल प्रदेश राज्य, मिजोरम राज्य, मणिपुर राज्य और नागालैंड राज्य। ये सात राज्य जो मैंने आपको बताया है इसमें nagrik sanshodhan bill जो है लागू नहीं होगा। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, nagrik sanshodhan bill के द्वारा किस अनुच्छेद के उल्लंघन की बात कही जा रही है? सही आंसर है ऑप्शन ए अनुच्छेद 14 जो है संविधान का, इसके उल्लंघन की बात कही जा रही है नागरिक sanshodhan bill 2019 के द्वारा। और फ्रेंड्स अभी हाल ही में न्यूज़ में अनुच्छेद अनुच्छेद 21 की भी बात हो रही थी, ठीक है, तो आपको ये दोनों याद रखना है, अनुच्छेद 14 और 21 जो है इसके उल्लंघन की बात कही जा रही है nagrik sanshodhan bill 2019 के द्वारा, ठीक है। वैसे सही आंसर हमारा ऑप्शन ए था।
अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, विधि के समक्ष समानता का अधिकार किस अनुच्छेद में बताया गया है? सही आंसर है ऑप्शन ए अनुच्छेद 14। अनुच्छेद 14 जो है संविधान का, इसमें विधि के समक्ष समानता के अधिकार के बारे में बताया गया है। ये क्वेश्चन भी आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, nagrik sanshodhan bill के अंतर्गत लोकसभा में कुल कितने वोट पड़े हैं? आंसर है ऑप्शन ए तीन सौ इक्यानवे। तीन सौ इक्यानवे वोट nagrik sanshodhan bill के अंतर्गत लोकसभा में कुल वोट पड़े हैं। फ्रेंड्स यहाँ पे कुल वोट की बात हो रही है, मैंने आपको बताया तीन सौ इक्यानवे, और मैंने आपको ऊपर क्वेश्चन में करवाया था कि 311 जो थे वो लोकसभा में पक्ष में वोट पड़े हैं, ठीक है। कुल वोट तीन सौ इक्यानवे थे, पक्ष में कितने पड़े हैं? 311 nagrik sanshodhan bill में, ठीक है, 2019। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, nagrik sanshodhan bill के अंतर्गत लोकसभा में विपक्ष में कितने वोट पड़े हैं? सही आंसर इसका ऑप्शन ए 80 वोट जो पड़े हैं वो विपक्ष में पड़े हैं। मैंने आपको ऊपर बताया फ्रेंड्स, देखो तीन सौ इक्यानवे थे कुल वोट जो कि लोकसभा में पड़े, ठीक है, nagrik sanshodhan bill 2019 में 311 पक्ष में पड़े हैं और विपक्ष में 80 वोट पड़े हैं, ठीक है। ये भी क्वेश्चन भी आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। nagrik sanshodhan bill के अंतर्गत राज्यसभा में कुल कितने वोट पड़े? सही आंसर है ऑप्शन ए 220, 220 वोट पड़े हैं nagrik sanshodhan bill 2019 के अंतर्गत राज्यसभा में कुल वोट, ठीक है, 220 जो है कुल वोट हैं। और मैंने आपको ऊपर करवाया था फ्रेंड्स, पक्ष में कितने पड़े हैं? 125, 125 पक्ष में पड़े हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट है, nagrik sanshodhan bill के अंतर्गत राज्यसभा में विपक्ष में कितने वोट पड़े हैं? सही आंसर है इसका ऑप्शन बी पंचानवे, पंचानवे वोट nagrik sanshodhan bill 2019 का राज्यसभा में विपक्ष में पड़े हैं, ठीक है, इंपॉर्टेंट है। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, nagrik sanshodhan bill पहली बार कब लाया गया था? आंसर है ऑप्शन सी 1950 में, 1950 में nagrik sanshodhan bill पहली बार लाया गया था। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, संविधान के किस अनुच्छेद में संविधान संशोधन के बारे में बताया गया है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सही आंसर है ऑप्शन डी अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ। अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ में जो है संविधान का, इस अनुच्छेद में संविधान संशोधन के बारे में बताया गया है। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, संविधान के किस अनुच्छेद में नागरिकता संबंधित कानून बनाने का अधिकार बताया गया है? सही आंसर है ऑप्शन सी अनुच्छेद 11। अनुच्छेद 11 जो है संविधान का, इस अनुच्छेद में नागरिकता संबंधित कानून बनाने का अधिकार के बारे में बताया गया है। अगला क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट है, संविधान के किस अनुच्छेद में नागरिकता संबंधित प्रावधान के बारे में बताया गया है? सही आंसर है ऑप्शन ए अनुच्छेद 5 से 11। अनुच्छेद 5 से 11 जो है संविधान का, इस अनुच्छेद में नागरिकता संबंधित प्रावधान के बारे में बताया गया है। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, संविधान में संशोधन की प्रक्रिया को किस देश से लिया गया है? सही आंसर है इसका ऑप्शन ए दक्षिण अफ्रीका। दक्षिण अफ्रीका जो देश है, इस देश से संविधान में संशोधन की प्रक्रिया को लिया गया है।
अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, किस देश से नागरिकता की अवधारणा को अपनाया गया है? सही आंसर है ऑप्शन डी इंग्लैंड। इंग्लैंड देश जो है, इस देश से नागरिकता की अवधारणा को अपनाया गया है। ये क्वेश्चन भी आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, ऊपर वाला क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट था। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, संविधान के किस भाग में नागरिकता से संबंधित प्रावधान के बारे में बताया गया है? आंसर इसका ऑप्शन बी भाग दो। संविधान का जो भाग दो है इसमें नागरिकता से संबंधित प्रावधान के बारे में बताया गया है। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, राजनीतिक विज्ञान में नागरिक शब्द का प्रयोग सबसे पहले किसने किया था? आंसर है ऑप्शन ए अरस्तु। अरस्तु जो था इसने राजनीतिक विज्ञान में नागरिक शब्द का प्रयोग सबसे पहले किया था। अगला क्वेश्चन है, वर्तमान में राज्यसभा के महासचिव कौन है? आंसर है ऑप्शन ए देश दीपक वर्मा वर्तमान में हमारे देश के राज्यसभा के महासचिव हैं। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, नेहरू लियाकत समझौता किस वर्ष हुआ? आंसर है ऑप्शन ए 1950 में नेहरू लियाकत समझौता हुआ था। आखिरी क्वेश्चन कर रहे हैं इस वीडियो का, इसके बाद मैंने आपके लिए रिवीजन रखा है। वर्तमान में अमित शाह के पास कौन सा मंत्रालय है? सिंपल सा क्वेश्चन है ये, सही आंसर है ऑप्शन बी गृह मंत्रालय, यानी हमारे देश के होम मिनिस्टर हैं वर्तमान में अमित शाह। ठीक है फ्रेंड्स, मैंने आपको ये सैंतालीस क्वेश्चन करवाए। उम्मीद करता हूँ फ्रेंड्स आपको सभी क्वेश्चन अच्छे से समझ में आ गए होंगे। अब मैं आपको ये सभी क्वेश्चन एक बार फिर से रिवीजन करवाने वाला हूँ ताकि फ्रेंड्स आपको सभी के सभी क्वेश्चन इसी वीडियो में अच्छे से समझ में आ जाए और याद भी हो जाए। फ्रेंड्स आप मेरा दूसरा चैनल है मैथ्स का, रीजनिंग का, इंग्लिश का, करंट अफेयर का, Ravi study I Q G K two point zero, इसे भी सब्सक्राइब कर लीजिए। आप मेरे टेलीग्राम, फेसबुक, इंस्टाग्राम को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं, Ravi study I Q G K नाम से है। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं रिवीजन। और सबसे बेहतरीन तरीका होता है पढ़ने के पहले आप पढ़ो, उसके बाद रिवीजन करो, ठीक है, और उसके बाद टेस्ट दे दो। तो रिवीजन के बाद मैंने आपके लिए टेस्ट भी रखा है दस क्वेश्चन का। फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, cab का पूर्ण रूप क्या होता है? आंसर है नागरिकता संशोधन विधेयक और citizen amendment bill. अगला क्वेश्चन है, nagrik sanshodhan bill के अंतर्गत लोकसभा में पक्ष में कितने वोट पड़े? आंसर है 311। nagrik sanshodhan bill 2019 के अंतर्गत राज्यसभा में पक्ष में कितने वोट पड़े? आंसर है 125। राष्ट्रपति की मोहर लगने के बाद cab का नाम बदलकर क्या हो गया है? आंसर है सीएए। लोकसभा में nagrik sanshodhan bill को कब पास किया गया? आंसर है 9 दिसंबर 2019। राज्यसभा में nagrik sanshodhan bill को कब पास किया गया? आंसर है 11 दिसंबर 2019। nagrik sanshodhan bill द्वारा किन देशों के अल्पसंख्यकों को नागरिकता देने का फैसला किया गया है? आंसर है अफगानिस्तान, पाकिस्तान और बांग्लादेश। nagrik sanshodhan bill कितने अल्पसंख्यक समुदाय को नागरिकता प्रदान करेगा? आंसर है छह। nagrik sanshodhan bill किन अल्पसंख्यक समुदाय को नागरिकता प्रदान करेगा? आंसर है हिंदू, सिख, बौद्ध, जैन, पारसी और ईसाई। nagrik sanshodhan bill के अंतर्गत किस तारीख से पहले भारत आए लोगों को नागरिकता प्रदान की जाएगी? आंसर है 31 दिसंबर 2014। nagrik sanshodhan bill 2019 लोकसभा में पास होने वाला कौन सा sanshodhan bill बना है? आंसर है 126वां।
nagrik sanshodhan bill के तहत प्रवासियों को नागरिकता किस प्रक्रिया से मिलेगी? आंसर है देशीयकरण द्वारा नागरिकता मिलेगी। अधिनियम 1955 में कितनी बार संशोधन हो चुका है? आंसर है छह बार। नागरिकता अधिनियम 1955 में कब कब संशोधन हो चुका है? उन्नीस सौ छियासी, उन्नीस सौ बानवे, दो हज़ार तीन, दो हज़ार पाँच, दो हज़ार पंद्रह और 2019। लोकसभा में nagrik sanshodhan bill को किसने पेश किया? आंसर है अमित शाह। संसद के तीन हिस्से कौन से हैं? आंसर है लोकसभा, राज्यसभा और राष्ट्रपति। संसद का निचला सदन क्या है? आंसर है लोकसभा। संसद का ऊपरी सदन को क्या कहते हैं? आंसर है राज्यसभा। लोकसभा के सदस्यों का कार्यकाल कितना होता है? आंसर है पांच वर्ष का। लोकसभा सदस्य की न्यूनतम आयु कितनी होती है? आंसर है पच्चीस वर्ष। संविधान का किस अनुच्छेद में लोकसभा के बारे में बताया गया है? आंसर अनुच्छेद इक्यासी। संविधान का कौन सा अनुच्छेद राज्यसभा, संविधान के किस अनुच्छेद में राज्यसभा के बारे में बताया गया है? आंसर है अनुच्छेद अस्सी। वर्तमान में लोकसभा अध्यक्ष कौन है? आंसर है ओम बिरला। वर्तमान में राज्यसभा अध्यक्ष कौन है? आंसर है वेंकैया नायडू। भारत में किस तरह की नागरिकता का प्रावधान है? आंसर है एकल। कौन सा अधिनियम अवैध प्रवासियों को भारतीय नागरिकता प्राप्त करने से प्रतिबंध करता है? आंसर है नागरिकता अधिनियम 1955। भारत में नागरिकता किस तरह से मिलती है? आंसर है जन्म के द्वारा नागरिकता, वंशानुक्रम और रक्त के आधार पर, वंशानुक्रम और रक्त के आधार पर, देशीयकरण द्वारा नागरिकता, पंजीकरण द्वारा नागरिकता और क्षेत्र समविष्टि द्वारा। nagrik sanshodhan विधेयक कितने राज्यों में नहीं लागू होगा? आंसर है सात। nagrik sanshodhan bill कौन से सात राज्यों में नहीं लागू होगा? आंसर है असम, मेघालय, त्रिपुरा, अरुणाचल प्रदेश, मिजोरम, मणिपुर, नागालैंड। nagrik sanshodhan bill के द्वारा किस अनुच्छेद के उल्लंघन की बात कही जा रही है? आंसर है अनुच्छेद चौदह। विधि के समक्ष समानता का आधार किस अनुच्छेद में बताया गया है? आंसर इसका अनुच्छेद चौदह। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं। nagrik sanshodhan bill के अंतर्गत लोकसभा में कुल कितने वोट पड़े? आंसर है तीन सौ इक्यानवे। nagrik sanshodhan bill के अंतर्गत लोकसभा में विपक्ष में कितने वोट पड़े? आंसर है अस्सी। nagrik sanshodhan bill के अंतर्गत राज्यसभा में कुल कितने वोट पड़े? आंसर है दो सौ बीस। nagrik sanshodhan bill 2019 के अंतर्गत राज्यसभा में विपक्ष में कितने वोट पड़े? आंसर है पंचानवे। nagrik sanshodhan bill पहली बार कब लाया गया था? आंसर है 1955। संविधान के किस अनुच्छेद में संविधान संशोधन के बारे में बताया गया है? आंसर अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ।
संविधान के किस अनुच्छेद में नागरिकता संबंधित कानून बनाने का अधिकार बताया गया है? आंसर है अनुच्छेद ग्यारह। संविधान के किस अनुच्छेद में नागरिकता संबंधित प्रावधान के बारे में बताया गया है? आंसर अनुच्छेद पाँच से ग्यारह। संविधान के संशोधन की प्रक्रिया, संविधान में संशोधन की प्रक्रिया को किस देश से लिया गया है? आंसर है दक्षिण अफ्रीका। किस देश से नागरिकता की अवधारणा को अपनाया गया है? आंसर है इंग्लैंड। संविधान के किस भाग में नागरिकता से संबंधित प्रावधान के बारे में बताया गया है? आंसर है भाग दो। राजनीतिक विज्ञान में नागरिकता शब्द का प्रयोग सबसे पहले किसने किया था? आंसर है अरस्तु ने। वर्तमान में राज्यसभा के महासचिव कौन है? आंसर है देश दीपक वर्मा। नेहरू लियाकत समझौता किस वर्ष हुआ? आंसर है 1950 में। वर्तमान में अमित शाह के पास कौन सा मंत्रालय है? आंसर है गृह मंत्रालय है। फ्रेंड्स, मैंने आपको ये सैंतालीस क्वेश्चन करवाए। उम्मीद करता हूँ फ्रेंड्स आपको सभी क्वेश्चन अच्छे से समझ में आ गए होंगे और याद भी हो गए होंगे इसी वीडियो में। फ्रेंड्स, मैंने आपको बताया था कि जब मैं आपको ये सैंतालीस क्वेश्चन करवा दूंगा, रिवीजन करवा दूंगा, उसके बाद फ्रेंड्स मैंने आपके लिए दस क्वेश्चन का ऑनलाइन टेस्ट रखा है। फ्रेंड्स, सबसे बेहतरीन तरीका होता है पढ़ने की, पहले आप पढ़ो, उसके बाद रिवीजन करो और उसके बाद टेस्ट दे दो। तो मैं आपको उसी बेहतरीन तरीके से पढ़ा रहा हूँ और एक टेस्ट जो है फ्रेंड्स बिल्कुल अलग तरीके का है, जो सही जवाब होगा सिर्फ आपने अपने दिमाग में सोचना है कि सही जवाब क्या होगा, कहीं पर लिखना नहीं है, ना ही मुझे आपने कमेंट करके बताना, बस आपने मुझे कमेंट करके अपना स्कोर बताना है कि 10 में से आपका स्कोर कितना रहा है और वीडियो कैसी लगी है ये आपने ज़रूर बताना है। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं टेस्ट, और टेस्ट के लिए आपको all the best. First question है, cab का पूर्ण रूप क्या होता है? चार ऑप्शन हैं आपकी स्क्रीन के ऊपर, सही जवाब आपने अपने दिमाग में सोचना है। nagrik sanshodhan bill के अंतर्गत लोकसभा में पक्ष में कितने वोट पड़े? चार ऑप्शन हैं आपकी स्क्रीन के ऊपर। nagrik sanshodhan bill के अंतर्गत राज्यसभा में पक्ष में कितने वोट पड़े? राष्ट्रपति की मोहर लगने के बाद CAB का नाम बदलकर क्या हो गया है? लोकसभा में nagrik sanshodhan bill को कब पास किया गया? सही जवाब आपने अपने दिमाग में सोचना है। राज्यसभा में nagrik sanshodhan bill को कब पास किया गया? चार ऑप्शन हैं आपकी स्क्रीन के ऊपर। nagrik sanshodhan bill द्वारा किन देशों के अल्पसंख्यकों को नागरिकता देने का फैसला किया गया है? nagrik sanshodhan bill कितने अल्पसंख्यक समुदाय को नागरिकता प्रदान करेगा? nagrik sanshodhan bill किन अल्पसंख्यक समुदाय को नागरिकता प्रदान करेगा? सही जवाब आपने अपने दिमाग में सोचना है। आखिरी क्वेश्चन है, nagrik sanshodhan bill के अंतर्गत किस तारीख से पहले भारत आए लोगों को नागरिकता प्रदान की जाएगी?
सही जवाब आपने अपने दिमाग में सोचना है और अपना स्कोर ज़रूर बताना है कि 10 में से आपका स्कोर कितना रहा है और वीडियो कैसी लगी फ्रेंड्स आपने ये भी ज़रूर बताना है। उम्मीद करता हूँ फ्रेंड्स आपको वीडियो बहुत पसंद आई। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक जरूर करिए, कम से कम 10 फ्रेंड के साथ शेयर भी जरूर करिए ताकि फ्रेंड्स और भी जो स्टूडेंट्स हैं उनको भी इस वीडियो से काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलेगा। फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो सच में पसंद आई तो फ्रेंड्स वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करिएगा। आप मेरे मैथ्स का, रीजनिंग का, इंग्लिश का, gk का चैनल है Ravi study I Q G K two point zero, इसे भी सब्सक्राइब कर लीजिए। टेलीग्राम चैनल है, फेसबुक चैनल है, इंस्टाग्राम चैनल है मेरा Ravi study I Q G K, इसे भी आप ज्वाइन कर लीजिए। यहाँ पे आपको न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहती है। किसी भी क्वेश्चन में डाउट है तो फ्रेंड्स आप मुझसे फेसबुक इंस्टाग्राम पे कांटेक्ट कर सकते हो, ठीक है। और मैंने बताया मैथ्स का नया चैनल है मेरा, रीजनिंग का एक करंट चैनल है नया Ravi study I Q G K two point zero, इसे भी आप सब्सक्राइब कर लीजिए। तो फ्रेंड्स अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you and wish you all the best.